Hello student, Kalyani IAS academy online platform पर आपका स्वागत है। मैं हूं Lakhan Dayma, आपको mppsc mains exam के लिए सेकंड पेपर का फर्स्ट पार्ट पढ़ा रहा हूं, जिसका नाम है संविधान शासन व्यवस्था राजनीति तथा प्रशासनिक संरचना। फ्रेंड, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं कौटिल्य के बारे में। तो मैंने आपको पिछली क्लास में भी कौटिल्य के बारे में पढ़ाया था, तो उसका जो बचा हुआ पार्ट है वह मैं आज आपको पूरा पढ़ाऊंगा। अब इसमें देखिए फ्रेंड, इसमें कौटिल्य का मंडल सिद्धांत, ठीक है, तो कौटिल्य का मंडल सिद्धांत क्या है और इसमें इसने किसका वर्णन किया है। तो देखिए इसमें कौटिल्य का मंडल सिद्धांत, तो कौटिल्य ने अर्थशास्त्र के, ठीक है, तो कौटिल्य ने अर्थशास्त्र के छठे और सातवें अधिकरण में विदेश नीति से संबंधित अपने विचार प्रस्तुत किए थे। <clears throat> मतलब कि जो छठा और सातवां अधिकरण है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, उसमें किसका वर्णन किया है कौटिल्य ने, तो उसमें विदेश नीति का वर्णन किया है। और राज्य के द्वारा विदेशी संबंधों के संचालन, इसके बाद फिर दूत व्यवस्था, फिर गुप्तचर व्यवस्था आदि के विषय में चर्चा की है। इसके बाद फिर अंतर्राज्यीय संबंधों की विवेचना करते हुए कौटिल्य ने दो प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन किया था। तो वे दो प्रमुख सिद्धांत कौन-कौन से हैं? तो प्रथम सिद्धांत आपको याद रखना है मंडल सिद्धांत, और दूसरा सिद्धांत होता है षडगुण सिद्धांत। ये दो सिद्धांत आपको याद रखना होगा। अब इसमें देखिए कि कौटिल्य ने अर्थशास्त्र लिखा था और कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में छठे अधिकरण में इन मंडल अधिकरण या मंडल सिद्धांत का वर्णन किया था। तो ये आपको ध्यान रखना है। तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौटिल्य ने मंडल का वर्णन किसमें किया था या मंडल सिद्धांत का वर्णन किस अधिकरण में किया था। तो आपको याद रखना होगा छठे अधिकरण में मंडल सिद्धांत का वर्णन किया है। इसके बाद फिर कौटिल्य राजा को यह सुझाव देता है कि वह अपनी सीमा से लगे पड़ोसी राज्यों से सदैव सावधान रहे। राजा को पड़ोस के सीमा पार के राज्य से मित्रता रखनी चाहिए और उसका मत यह था कि जो शत्रु का शत्रु वह मित्र होता है, मतलब जो शत्रु का शत्रु होता है वह राजा का मित्र होता है। ये इसने, अ, मंडल सिद्धांत में लिखा था कौटिल्य ने। तो जो आपको इसमें ध्यान रखना है। तो यहाँ पर तीन नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि कौटिल्य ने छठे अधिकरण में किसका वर्णन किया था, तो ये मंडल का वर्णन इसने किया है। अब इसके बाद देखिए कि कौटिल्य अपने मंडल सिद्धांत में कौटिल्य राज्य मंडल में बारह राज्यों का उल्लेख करता है। तो आपको याद रखना होगा कि कौटिल्य ने जो मंडल सिद्धांत दिया है तो उस मंडल सिद्धांत में इसने कितने राज्यों का वर्णन किया है, तो इसमें बारह राज्यों का वर्णन किया है, जिसे राज्य मंडल के नाम से भी जाना जाता है।
इसके बाद में ये जो बारह राज्य होते हैं तो इन बारह राज्यों के केंद्र में विजिगीषु राज्य होता है, जो आपको ध्यान रखना होगा। तो जो विजिगीषु राज्य है, तो विजिगीषु राज्य ये क्या है, तो ये बिल्कुल मध्य में होता है, या वह राज्य जो विजय प्राप्त करके राज्य विस्तार करना चाहता है वह राज्य कहलाता है विजिगीषु राज्य। तो तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि विजिगीषु राज्य क्या है, तो आपको ध्यान रखना होगा कि यह राज्य केंद्र में होता है तथा यह वह राज्य होता है जो विजय प्राप्त करके राज्य का विस्तार करना चाहता है, ऐसे राज्य को विजिगीषु राज्य कहा जाता है। इसके बाद फिर उसने मतलब कौटिल्य ने मंडल के बीच में विजिगीषु को रखकर उसके दाहिनी ओर पांच राज्य तथा उसके बाईं ओर चार राज्य तथा दो राज्यों को एक को ऊपर और एक को नीचे रखने का मत उसने प्रस्तुत किया था कौटिल्य ने। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना होगा। अब इसके बाद में कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में जो छठा उसका अधिकरण है तो उसमें जो विजिगीषु है तो विजिगीषु के दाईं तरफ कौन कौन से राज्य होना चाहिए और इसके बाद विजिगीषु के बाईं तरफ कौन कौन से राज्य होना चाहिए और विजिगीषु के ऊपर और नीचे कौन कौन से राज्य होना चाहिए। तो देखिए इसमें जो विजिगीषु राज्य होता है तो विजिगीषु राज्य के दाईं तरफ कौन कौन से राज्य होना चाहिए, तो उसने बोला कि अरि, फिर मित्र और अरिमित्र, फिर मित्र मित्र और अरिमित्र मित्र, ये राज्य विजिगीषु के दाएं तरफ होते हैं। और विजिगीषु के बाएं तरफ कौन कौन से राज्य आते हैं, तो इसमें पासिरनाग्रह, आक्रंद, फिर पासिरनाग्रह सार, फिर इसके बाद में आक्रंद सार, तो ये किधर होना चाहिए, तो ये विजिगीषु के बाएं तरफ होते हैं। इसके बाद फिर नीचे, तो जो नीचे राज्य होता है वह माध्यम और इसके बाद फिर जो ऊपर होता है वह उदासीन, तो ये ऊपर या नीचे हो सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये राज्यों के नाम होते हैं बारह। तो ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। और इसका जो कौटिल्य का मंडल सिद्धांत है, जो बारह राज्यों का वर्णन उसने किया है, तो ये बारह राज्य इस प्रकार से बताया है। अब इन बारह राज्यों के मध्य में कौन सा राज्य होता है, तो इसमें बिल्कुल मध्य में इसने विजिगीषु को रखा है। अब देखिए इसमें मंडल के बारह राज्य, ठीक है, जो मंडल सिद्धांत दिया है कौटिल्य ने, तो उसमें बारह राज्यों का वर्णन किया है और इन बारह राज्यों में प्रथम स्थान आता है विजिगीषु का। तो देखिए इसमें मंडल सिद्धांत के बारह राज्यों में पहला राज्य है विजिगीषु। और जो विजिगीषु राज्य होता है तो यह राज्य स्वयं के विस्तार की आकांक्षा रखता है और इसका स्थान मंडल में मध्य में होता है। मतलब जो मंडल सिद्धांत दिया है, जो राज्य मंडल होता है, तो इसके मध्य में, इसके बीचों बीच में स्थित होता है विजिगीषु राज्य। और यह राज्य कैसा राज्य होता है, तो यह स्वयं के विस्तार की आकांक्षा रखता है। तो ये तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है फ्रेंड कि बताइए विजिगीषु राज्य क्या होता है, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। और यह भी पूछा जा सकता है कि विजिगीषु राज्य अवधारणा किसने दी है? तो ये कौटिल्य ने लिखा है। फिर इसके बाद में अगला आता है अरि राज्य। अब जो अरि का मतलब होता है शत्रु, ठीक है, तो प्रत्येक विजिगीषु राज्य की सीमा पर अरि राज्य होता है और यह विजिगीषु राज्य का शत्रु होता है, ठीक है। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि अरि क्या है, ठीक है, तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको लिखना होगा कि जो प्रत्येक विजिगीषु राज्य की सीमा पर राज्य होता है उसको अरि राज्य कहते हैं, मतलब शत्रु राज्य कहते हैं, और यह विजिगीषु का शत्रु होता है। इसके बाद फिर तीसरा आता है मित्र, और जो मित्र राज्य होता है ये क्या है, तो देखिए इसमें तो अरि राज्य की सीमा पार का राज्य ये अरि का शत्रु होता है और परिणामतः यह विजिगीषु का क्या होगा, मित्र होगा। तो यह आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर चौथे राज्य का नाम होता है अरि मित्र, ठीक है। अब इसके बाद फिर अब जो अरि मित्र है तो अरि मित्र ये क्या है, तो मित्र राज्य की सीमा पार का पड़ोसी राज्य ये अरिमित्र कहलाता है, ठीक है, क्योंकि वह राज्य अरि का मित्र होता है, अतः वह विजिगीषु का शत्रु होता है। ये आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड। इसके बाद फिर अगला देखिए इसमें पांचवा, तो पांचवा राज्य का नाम आता है इसमें मित्र मित्र, ठीक है। अब मित्र के सामने वाले राज्य अर्थात अरिमित्र के उस पार का पड़ोसी मित्र देश का मित्र होगा, इसलिए वह विजिगीषु का भी मित्र होगा। अतः कौटिल्य ने इसे विजिगीषु राज्य का मित्र का मित्र माना है। तो ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। तीन नंबर में आपसे इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पांच नंबर में भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। आगे देखिए इसमें फिर अगला राज्य आता है अरि मित्र मित्र। अब ये क्या है अरि मित्र मित्र, तो मित्र देश के, ध्यान से समझिए, मित्र देश के, मित्र देश का पड़ोसी अर्थात मित्र के सामने वाला राज्य अरिमित्र मित्र कहलाता है, क्योंकि वह अरि मित्र का मित्र राज्य का मित्र होता है। परिणामतः वह विजिगीषु का भी शत्रु होगा, अर्थात वह विजिगीषु राज्य के अरि के मित्र का मित्र होगा। फिर इसके बाद में सातवां राज्य आता है पाश्रिनाग्रह। अब पाश्रिनाग्रह ये क्या है, तो विजिगीषु राज्य के पीछे की ओर का पड़ोसी देश शत्रु होता है। कौटिल्य ने उसका नाम पाश्रिनाग्रह रखा है और अरि की तरह वह भी विजिगीषु का शत्रु होगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड, इसमें आपसे तीन नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो पूछ सकता है कि पाश्रिनाग्रह क्या है, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। अब इसके बाद फिर अगला आता है आक्रंद।
आक्रंद क्या है? तो पाषाणाग्रह के पीछे जो राज्य रहता है उसे आक्रंद कहा जाता है और मित्र की तरह यह भी विजिगीषु राज्य का मित्र होता है। इसके बाद फिर अगला आता है पाषाणाग्रह सार। ये क्या है? तो आक्रंद के पीछे वाला राज्य उसका शत्रु होता है, जिसे कौटिल्य ने पाषाणाग्रह सार कहा है, क्योंकि वह पाषाणाग्रह का मित्र होता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला राज्य आता है आक्रांत सार। ये क्या है? तो पीछे की ओर मित्र, मित्र का मित्र अपना भी मित्र होगा और कौटिल्य ने इसे आक्रांत सार कहा है। इसके बाद फिर ग्यारहवां राज्य का नाम आता है माध्यम। कौटिल्य उन राज्यों को माध्यम के नाम से संबोधित करता है जो राज्य विजिगीषु राज्य तथा अरि राज्य के मध्य में होते हैं और यह दोनों के बीच शांति एवं युद्ध के समय दोनों की सहायता करते हैं तथा अलग-अलग दोनों का सामना करने की शक्ति भी रखते हैं। और ये राज्य विजिगीषु और अरि दोनों से शक्तिशाली हो सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि माध्यम क्या है या कौटिल्य के अनुसार माध्यम क्या है, तो ये आपसे तीन नंबर में पूछे जा सकते हैं, आपको ध्यान रखना होगा। इसके बाद फिर अगला आता है उदासीन। अब यह किस प्रकार का राज्य होता है? तो कौटिल्य इसमें कहते हैं कि वह राज्य जो विजिगीषु राज्य उसके शत्रु राज्य एवं माध्यम राज्य को किसी भी अवस्था में सहायता दे सकता है तथा विजिगीषु राज्य और शत्रु राज्य के मध्य कहीं भी स्थित रह सकता है, उसे उदासीन राज्य कहते हैं। यह युद्ध के समय बिल्कुल तटस्थ रहता है और ये तथा तीनों से या तीनों राज्यों से अलग-अलग मुकाबला भी कर सकता है। ऐसे राज्य को कौटिल्य ने उदासीन राज्य की संज्ञा दी है या उसे उदासीन राज्य कहा है। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना फ्रेंड। तो तीन नंबर में आपसे किसी एक राज्य से पूछा जा सकता है या फिर पांच नंबर में इकट्ठा इनसे पूछा जा सकता है। तो जैसा आपसे क्वेश्चन पूछा जाए वैसे आपको आंसर देना होगा। पांच नंबर में अगर पूछेगा तो पूरा मंडल सिद्धांत आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। और तीन नंबर में अगर पूछा जाएगा तो किसी एक का नाम पूछेगा, और अगर पूछे कि कौटिल्य के मंडल सिद्धांत लिखिए तीन नंबर में, तो आपको फिर कुछ नहीं करना है, फिर इन राज्यों के नाम लिखना है सिर्फ, ठीक है। तो इस तरह विजिगीषु उसके मित्र, शत्रु, माध्यम और उदासीन के संयोग से चार समूहों या मंडलों का निर्माण करता है। तो ये चार मंडल कौन-कौन से हैं? तो इसमें देखिए, पहला मंडल या प्रथम मंडल, और इसमें स्वयं विजिगीषु, उसका मित्र और उसके मित्र का मित्र इसमें सम्मिलित होता है।
फिर इसके बाद में दूसरा देखिए या द्वितीय मंडल, तो इसमें विजिगीषु का शत्रु, शत्रु का मित्र और शत्रु के मित्र का मित्र इसमें सम्मिलित होता है। ये दूसरा मंडल होता है। अब इसके बाद देखिए इसमें तीसरा मंडल, तो जो तृतीय मंडल होता है, तो तृतीय मंडल में क्या है, तो तृतीय मंडल में माध्यम, उसका मित्र और उसके मित्र का मित्र सम्मिलित होता है। फिर इसके बाद में चौथा मंडल या चतुर्थ मंडल, इसमें कौन-कौन होता है, तो इसमें उदासीन, उसका मित्र और उसके मित्र का मित्र सम्मिलित होता है। ये आपको इसमें ध्यान रखना है फ्रेंड। तो इस प्रकार से ये चार मंडल होते हैं और इन चारों मंडलों के संयोग से ही एक वृहद राज्य मंडल की रचना होती है और प्रत्येक राज्य मंडल में या प्रत्येक मंडल में तीन-तीन राज्य आते हैं और इसीलिए बृहद राज्यमंडल में कुल बारह राज्य आते हैं। यह सब आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड। अब इसके बाद देखिए आगे कौटिल्य कहते हैं, तो कौटिल्य ने यह शिक्षा दी कि मंडलों की सही सही पहचान कर उनमें उपयुक्त शक्ति संतुलन स्थापित किया जाना चाहिए। कौटिल्य ने तीन तरह की शक्तियां और उनसे जुड़ी हुई कुछ सिद्धियों की पहचान की है। तो वे तीन शक्तियां कौन-कौन सी हैं? तो पहली शक्ति देखिए इसमें मंत्र शक्ति, तो यह विजिगीषु के ज्ञान और सूझबूझ पर निर्भर होती है। ये पहली शक्ति होती है मंत्र शक्ति। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौटिल्य के अनुसार तीन शक्तियां कौन-कौन सी हैं मंडलों से संबंधित, तो यह तीनों शक्तियां आपको ध्यान रखना होगा। मंत्र शक्ति, प्रभु शक्ति और उत्साह शक्ति, ये तीन शक्तियां होती है। तो पहली शक्ति हमने बताई आपको अभी मंत्र शक्ति। अब दूसरी शक्ति का नाम है प्रभु शक्ति। अब प्रभु शक्ति क्या है, तो यह उसके कोष और सैन्य बल पर आश्रित होती है। ऐसी शक्ति को प्रभु शक्ति कहते हैं। तो तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रभु शक्ति क्या है, ठीक है। फिर इसके बाद में अगली शक्ति आती है उत्साह शक्ति। अब ये क्या है, तो यह उसके पराक्रम, साहस और मनोबल पर आश्रित होती है। तो ऐसे ये तीन प्रकार की शक्तियों का वर्णन कौटिल्य करते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड, तीन नंबर में आपसे इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब इसके बाद देखिए इसमें कौटिल्य की विदेश नीति या उसकी कूटनीति, ठीक है। अब कौटिल्य की विदेश नीति या कूटनीति के अंतर्गत देखिए कि कौटिल्य के विचार के अनुसार विदेश नीति में राजा को साम, दाम, दंड और भेद, इन चारों उपायों का प्रयोग करना चाहिए, जो राज्य की रक्षा के लिए बहुत जरूरी भी होती है और प्रभावशाली भी होता है, ठीक है। अब इसमें साम का अर्थ क्या बताया कौटिल्य ने, तो देखिए इसमें तो साम का अर्थ कौटिल्य बताते हैं कि शांति की नीति अपनाने से अधिक शक्तिशाली राजा के प्रति उपयुक्त होता है। तो इसको एक लाइन में आप कैसे याद रखेंगे? तो शांति की नीति अपने से अधिक शक्तिशाली राजा के प्रति उपयुक्त, ठीक है। यह स्वाभाविक ही है क्योंकि अधिक शक्तिशाली राजा से युद्ध मोल लेकर अपना सर्वनाश ही किया जा सकता है, हित नहीं किया जा सकता। मतलब क्या करना है? शांति की नीति को अपनाना है, इसे हम साम कहते हैं। ये पहली बात बताई इसने बातें विदेश नीति के अंतर्गत। अब इसके बाद फिर दूसरा उपाय इसने बताया दाम, ठीक है। दाम मतलब धन देना, साम मतलब क्या होता है? शांति की नीति, दाम का मतलब धन देने की नीति। अब इसमें क्या कहा इसने कौटिल्य ने? तो कौटिल्य कहते हैं कि धन देकर अपने से शक्तिशाली राजा को तुष्ट किया जा सकता है या संतुष्ट किया जा सकता है, ताकि वह आक्रमण के लिए तत्पर न हो या वह आक्रमण न कर पाए। फिर इसके बाद में तीसरा होता है दंड। अब दंड का मतलब क्या होता है? बल प्रयोग। मतलब इसमें कौटिल्य क्या कहते हैं? तो इसमें कौटिल्य कहते हैं कि अपने से अगर कोई निर्मल राजा है तो निर्बल राजा से युद्ध करके या उस पर दबाव डालकर अपना आधिपत्य किया जा सकता है या उस पर अधिकार किया जा सकता है। इसके बाद फिर अगला आता है इसमें देखिए भेद। अब भेद का अर्थ क्या बताते हैं कौटिल्य? तो भेद का अर्थ कौटिल्य बताते हैं कि आसपास के राजाओं के बीच आपस में फूट डालने की नीति, ये होती है भेद, ठीक है। तो आसपास के जो भी राजा हैं, महाराजा हैं, उनके बीच में आपस में फूट डालना है, इस नीति को भेद नीति कहा जाता है, ताकि ये आपस में उलझे रहें और एक दूसरे की शक्ति का उन्मूलन करने में लगे रहें और उनमें भेद पैदा करने वाला स्वयं सुखपूर्वक या आसानी से या सरलता से राज्य कर सकता है। तो ये कौटिल्य कहते हैं ये चार बातें जो आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद में कौटिल्य की षडगुण नीति। अब षडगुण नीति क्या है फ्रेंड? तो इसमें देखिए, तो सातवें अधिकरण में षडगुण नीति की चर्चा की है कौटिल्य ने। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौटिल्य ने षडगुण नीति या छह गुण नीति का वर्णन किस अधिकरण में किया है? तो ये इन्होंने सातवें अधिकरण में किया है, जो आपको याद रखना होगा। इसके बाद फिर छह सूत्रीय विदेश नीति या षडगुण नीति राज्य की सुरक्षा एवं शक्ति में वृद्धि के लिए कौटिल्य ने निम्न छह नीतियों का वर्णन किया है। तो ये छह नीतियां कौन-कौन सी होती है? तो पहली होती है संधि, दूसरा होता है विग्रह, तीसरा होता है आसन, फिर चौथा होता है यान, फिर पांचवा होता है संश्रय और छठवां होता है द्वैतभाव। तो ये छह नीतियों का वर्णन कौटिल्य ने किया है, ठीक है, सातवें अधिकरण में। तो तीन नंबर में आपसे क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा कि कौटिल्य की षडगुण नीति लिखिए। अगर तीन नंबर में आपसे पूछा जा रहा है तो ये सारे नाम आपको, छह नाम आपको लिखने होंगे। और यह भी पूछा जा सकता है कि कौटिल्य ने षडगुण नीति का वर्णन किस अधिकरण में किया है, तो सातवें अधिकरण में।
फिर इसी हिसाब से पांच नंबर में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौटिल्य की षड्गुण नीति लिखिए। पांच नंबर में अगर पूछा जाएगा तो इन सभी का आपको वर्णन करना होगा। अब देखिए इनका सभी का वर्णन एक एक से। तो पहले देखिए इसमें संधि। अब संधि का तात्पर्य क्या है? तो संधि का अर्थ होता है कि दो या दो से अधिक राज्यों के बीच समझौता। ठीक है, संधि का मतलब भी क्या होता है? जोड़ना या समझौता ही होता है। तो दो या दो से अधिक राज्यों के बीच जो समझौता होता है उसे संधि कहा जाता है, ये कौटिल्य ने कहा है। फिर इसके बाद में कौटिल्य के मतानुसार जब कुछ शर्तों के आधार पर दो राज्यों तथा राजाओं पर परस्पर मेल होता है तो वही संधि कहलाती है। ये राजा ने कहा है, सॉरी कौटिल्य ने कहा है इस संधि के बारे में। अब कौटिल्य संधि तीन प्रकार की बताते हैं, या तीन प्रकार की संधि का वर्णन कौटिल्य करते हैं। तो ये तीन प्रकार की संधियां कौन-कौन सी होती है? तो पहली संधि बताते हैं कौटिल्य दंडोपनीति संधि, दूसरी संधि का नाम है कोशोपनीति संधि और तीसरी का नाम है देशोपनीति संधि। ये तीन प्रकार की संधि के बारे में कौटिल्य बताते हैं। अब इसमें देखिए पहली संधि, पहली संधि का नाम होता है दंडोपनीति संधि। ठीक है, अब एक पक्ष जब दूसरे पक्ष का अपना सेनापति या राजकुमारी देकर संधि करता है तो उसे दंडोपनीति संधि कहते हैं। ये तीन नंबर में भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि संधि किसे कहते हैं और कौटिल्य के अनुसार संधि के प्रकार बताइए। तो ये तीन संधि होती है। और इसके बाद फिर अलग से यह भी पूछा जा सकती है कि दंडोपनीति संधि का अर्थ क्या है कौटिल्य के अनुसार। ठीक है, तो ये पहली संधि होती है। दूसरी होती है कोशोपनीति कोशोपनीति संधि, मतलब कोष देकर खजाना देकर। ठीक है, तो इसका अर्थ होता है कि कोष देकर की जाने वाली संधि को कोशोपनीति संधि कहते हैं। तो कोशोपनीति मतलब कोष देकर, खजाना देकर, रुपया पैसा देकर जो संधि की जाती है तो उसे कोशोपनीति संधि कहते हैं। फिर इसके बाद में तीसरी संधि आती है देशोपनीति संधि। अब ये क्या है? तो देशोपनीति संधि वह संधि होती है जिसमें एक पक्ष के द्वारा दूसरे पक्ष को अपनी भूमि का अंश, ठीक है, देखकर जब संधि की जाती है तो ऐसी संधि को देशोपनीति संधि कहते हैं। तो ये तीन प्रकार की संधि होती है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। ठीक है, अब इसके बाद देखिए आगे अगला आता है विग्रह। ठीक है, षड्गुण नीति का अगला है विग्रह। अब विग्रह का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है कि परस्पर शत्रुता की नीति विग्रह से संबंधित होती है। स्वयं के राज्य की रक्षा करते हुए दूसरे राज्य पर आक्रमण करना विग्रह नीति है। आ रहा समझ में? और कौटिल्य इसके बारे में कहते हैं कि यदि अरि राज्य, अरि मतलब शत्रु राज्य, ठीक है, तो अरि राज्य या शत्रु राज्य विपत्तियों से घिरा है तो ऐसे स्थिति में विग्रह की नीति अपनाई जानी चाहिए, ठीक है। इसके बाद फिर कौटिल्य यह भी कहते हैं या कौटिल्य यह सुझाव भी देते हैं कि यदि संधि और विग्रह दोनों से समान लाभ की प्राप्ति होती हो तो विग्रह की नीति त्याग कर संधि की नीति अपनाना चाहिए। इसके बाद फिर अगला आता है आसन। आसन का अर्थ क्या होता है फ्रेंड? तो आसन का अर्थ है युद्ध की प्रतीक्षा करना, ये आसन का अर्थ होता है। तो जब कोई राजा उदासीन और शांत होकर बैठता है तथा किसी अन्य राज्य पर चढ़ाई की नीति नहीं अपनाता है तो ऐसी नीति को आसन कहते हैं। और कौटिल्य के अनुसार कि कोई भी राजा अब स्वयं को सामर्थ्यवान नहीं समझता तब वह इस नीति को अपनाता है। तो जब कोई भी राजा अपने आप को शक्तिशाली नहीं समझता है, अपने आप को सामर्थ्यवान नहीं समझता है, तो उस समय इस आसन नीति का उपयोग वह करता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड। अब इसके बाद देखिए इसमें आगे चौथा आता है यान। तो यान का अर्थ क्या होता है? तो यान का अर्थ होता है कि शत्रु राज्य पर आक्रमण की नीति यान कहलाती है। आ रहा समझ में? शत्रु राज्य पर आक्रमण करना या शत्रु राज्य पर आक्रमण करने की नीति ये यान कहलाते हैं। तो ये षडगुण नीति का चौथा भाग है फ्रेंड। और यान उस स्थिति से संबंधित है जब कोई राजा दूसरे राज्य पर चढ़ाई करने के लिए प्रस्थान करता है तो उसे यान कहते हैं। आ रहा समझ में? इसके बाद फिर पांचवा आता है संश्रय, ठीक है। अब संश्रय का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है शरण में जाना, ठीक है। संश्रय का अर्थ क्या होता है? शरण में जाना, ये आपको ध्यान रखना है। अर्थात कि भय से किसी शक्तिशाली राजा की शरण में जाने की नीति संश्रय नीति कहलाती है। और कौटिल्य इसके बारे में यह भी कहते हैं कि जब कोई राज्य शत्रु राज्य से हार जाए तो उसे उसकी शरण में चले जाना चाहिए, क्योंकि इससे जनपद और दुर्ग की रक्षा होती है। इसके बाद फिर अगला आता है इसमें द्वैत भाव। द्वैत भाव का अर्थ क्या हो जाता है? तो संधि और विग्रह दोनों की नीति के साथ चलने वाला व्यक्ति इस नीति का अनुसरण करता है। और ऐसे स्थिति में एक ही समय में एक ही राजा संधि के माध्यम से अपने कार्य निकालने की कोशिश करता है और वहीं दूसरी तरफ विग्रह की नीति से अपने शत्रु राष्ट्र को नष्ट करने की कोशिश भी करता है। तो ये एक नीति कहलाती है द्वैत भाव की नीति।
ठीक है फ्रेंड, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में ये षड्गुण नीति का वर्णन किया है, जो आपको याद रखना होगा। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है। इससे तीन नंबर का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है और पाँच नंबर का क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो तीन नंबर के क्वेश्चन इसमें कैसे पूछे जाएंगे, तो इनमें से किसी एक का नाम दे देगा, द्वैत भाव, संश्रय, यान क्या है। ठीक है, इनमें से किसी एक के बारे में आपसे पूछ लिया जाएगा। और पाँच नंबर पर अगर पूछेगा तो इनसे पूछेगा कि षड्गुण नीति का वर्णन कीजिए, तो आपको ये छह ही नाम लिखकर इसका वर्णन करना होगा। ठीक है, अब इसके बाद देखिए आगे, राजदूतों की नियुक्ति के संबंध में कौटिल्य के विचार। अब राजदूत कौन होते हैं, तो उस समय राजा का संदेश एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का कार्य करते थे, उसे हम राजदूत कहते हैं। और यही राजदूत आज भी हम देखते हैं कि हमारे भारत के राजदूत विभिन्न देशों में कार्य कर रहे हैं। ठीक है, और जिन देशों से भारत के संबंध अच्छे हैं उन देशों के राजदूत हमारे भारत में भी हैं। दिल्ली में एक इनके लिए अलग से एम्बेसी होती है जिसको हम दूतावास कहते हैं। ठीक है, तो ये राजदूत वही कार्य करता है जो सरकार कार्य करती है। मतलब किसी भी देश में निर्णय लेने में महत्वपूर्ण भूमिका राजदूत की ही होती है। जैसे हमारे भारत का राजदूत विभिन्न देशों में बैठा हुआ है, अब हमारे देश का राजदूत उस देश में जो निर्णय लेगा, समझना कि हमारे भारत सरकार निर्णय ले रही है। तो ऐसे ही जो राजदूत होता है, तो यह राजा का संदेश एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता था। तो कौटिल्य इसके बारे में क्या कहते हैं ये देखिए अब आप। तो कौटिल्य ने विदेश नीति के संबंध में राजदूतों की नियुक्ति तथा उनकी भूमिका को महत्वपूर्ण बताया था। राजदूत की नियुक्ति के संबंध में कौटिल्य सुझाव देते हैं कि वह अच्छे कुल का होना चाहिए, चरित्रवान होना चाहिए, राजभक्त होना चाहिए, उच्च स्मरण शक्ति वाला होना चाहिए, आकर्षक होना चाहिए, देश काल तथा समस्त शास्त्रों का ज्ञाता होना चाहिए। तो ये सब कौटिल्य इसके बारे में बताते हैं राजदूत के बारे में। फिर इसके बाद में कौटिल्य के अनुसार राजदूत राजा का मुख होता है और वह विदेश संबंधों में राजा का प्रतिनिधित्व करता है। आ रहा समझ में? हमारे भारत का भी राजदूत विभिन्न देशों में वह कार्य कर रहा है तो वह भारत सरकार का प्रतिनिधित्व करता है। ऐसे ही भारत में दिल्ली में जो एम्बेसी बनी हुई है, दूतावास बना हुआ है, तो वहाँ पर विभिन्न देशों के जो राजदूत बैठे हुए हैं तो वे विभिन्न देशों का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो कौटिल्य कहते हैं कि जो राजदूत होता है यह राजा का प्रतिनिधित्व करता है। और कौटिल्य राजदूत को उसकी सुरक्षा और उसके महत्वपूर्ण कार्यों के मद्देनजर उसे कुछ विशेष अधिकार प्रदान करने के लिए भी कहते हैं। तो ये सारी बातें आपको इसमें ध्यान रखना है। अब इसके बाद आगे देखिए, इसमें कि कौटिल्य ने राजदूतों के लिए कुछ योग्यताओं का वर्णन किया है कि जिस व्यक्ति को राजदूत के रूप में नियुक्त करना है तो उसके लिए कुछ योग्यताएं भी होनी चाहिए। तो कौन-कौन सी योग्यता होनी चाहिए? तो पहली योग्यता कौटिल्य बताते हैं कि राजदूत यथार्थ एवं सत्य घटना का वर्णन करने की क्षमता रखता हो, पहली योग्यता। दूसरी योग्यता यह है कि शत्रु राजा द्वारा प्रदत्त सम्मान पर वह गर्व न करे। तीसरी योग्यता कि शत्रुओं के मध्य रहते हुए स्वयं को बलवान न समझे। इसके बाद फिर अगली योग्यता होती है कि वह कुवाक्य करने की क्षमता से परिपूर्ण हो, मतलब समय आने पर वह कुवाक्य मतलब बुरे वाक्य भी बोल सके। इसके बाद फिर स्त्री प्रसंग एवं मद्यपान से सर्वथा दूर रहे। फिर इसके बाद में अगला पॉइंट बताते हैं या अगली योग्यता कौटिल्य बताते हैं कि अपने निवास स्थान में वह एकाकी शयन करे, मतलब अकेला शयन करे, क्योंकि मद्यपान एवं स्वप्नावस्था में स्वाभाविक रूप से गुप्त मनोभावों के प्रकट हो जाने का भय बना रहता है। ठीक है, तो ये योग्यताएं कौटिल्य इसमें बताते हैं राजदूत की, जो आपको ध्यान रखना होगा। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौटिल्य के अनुसार राजदूत की योग्यताएं कौन-कौन सी हैं, तो ये सब आपको लिखना होगा एग्जाम में। इसके बाद फिर आगे देखिए कि कौटिल्य ने राजदूतों को तीन वर्गों में बांटा था। तो तीन वर्ग कौन-कौन से होते हैं राजदूत के? तो इसमें पहला वर्ग देखिए निसृष्टार्थ। ठीक है, पहला वर्ग कौन सा है? निसृष्टार्थ। इसका मतलब क्या होता है? तो देखिए इसमें तो जिसका कार्य राजा का संदेश ले जाना होता है और राजा के लिए संदेश लेकर आना होता है, ऐसे राजदूत को कौटिल्य ने निसृष्टार्थ राजदूत कहा था। कौटिल्य के अनुसार कि इस श्रेणी के राजदूतों में आमात्य की सारी योग्यता होना आवश्यक है, ये कौटिल्य कहते हैं इसके बारे में। ठीक है, तो आमात्य मतलब जो मंत्री होता है, तो मंत्री की योग्यता इसमें होनी चाहिए इस प्रकार के राजदूत में। दूसरा प्रकार बताते हैं कौटिल्य परिमितार्थ। अब परिमितार्थ का मतलब क्या हो जाता है? तो इसका कार्य प्रथम की तुलना में कुछ निर्धारित सीमाओं तक ही सीमित था, और कौटिल्य के अनुसार ऐसे राजदूतों के लिए आमात्य की तीन चौथाई योग्यताएं आवश्यक थी। फिर इसके बाद में अगला आता है इसमें तीसरा शासनहर राजदूत। इसका अर्थ क्या होता है? तो जिनका एकमात्र कार्य संदेशों का आदान प्रदान करना होता है, ऐसे राजदूत को शासनहर राजदूत कहा जाता है। तो ये तीन प्रकार के राजदूतों का वर्णन कौटिल्य ने किया है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना होगा। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इनमें से किसी एक से भी पूछ सकता है, और यह भी पूछा जा सकता है कि कौटिल्य ने राजदूत के कितने प्रकार बताए हैं, तो आपको ये तीन प्रकार बताना होगा।
ठीक है, और अगर इनमें से किसी एक का नाम अलग से पूछ लें कि कौटिल्य के अनुसार शासन हर राजदूत किसे कहते हैं, तो ये सब आपको इसके बारे में लिखना होगा। ठीक है, तो इन तीनों राजदूतों की चर्चा करते हुए कौटिल्य ने यह मत रखा कि राजदूत में यथार्थ और सत्य प्रस्तुत करने की योग्यता भी होना जरूरी है। इसके बाद फिर आगे देखिए कौटिल्य का प्रभुसत्ता सिद्धांत। अब कौटिल्य का प्रभुसत्ता सिद्धांत क्या है, तो इसमें राजा के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें कौटिल्य बताते हैं। तो कौन-कौन से महत्वपूर्ण बातें हैं राजा के बारे में, तो देखिए इसमें तो पहला पॉइंट आता है इसमें कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अंतर्गत राजा की स्थिति और शक्तियों का जो विवरण दिया गया है उसे हम प्रभुसत्ता का सिद्धांत कहते हैं। तो पहली बात तो ये है कि आपको पता होना चाहिए कि प्रभुसत्ता का सिद्धांत क्या है। तो कौटिल्य ने इसके बारे में बताया है कि राजा की स्थिति और उसकी शक्तियों का जो विवरण होता है उसे ही प्रभुसत्ता का सिद्धांत कहते हैं। अब इसमें देखिए कि कौटिल्य ने राजा या प्रभु सत्ताधारी की उत्पत्ति की जो व्याख्या दी है वह सत्रहवीं शताब्दी के यूरोप में प्रचलित जो सामाजिक अनुबंध का सिद्धांत था उससे मिलता जुलता है कौटिल्य का सिद्धांत। ठीक है, अब कौटिल्य के द्वारा जो भी सिद्धांत दिए गए वर्तमान में हम उनको देख रहे हैं। ठीक है, तो मैं आपको आखिरी में इसका एक प्रासंगिकता का टॉपिक आएगा उसमें बताऊंगा कि कौटिल्य की प्रासंगिकता क्या है। ठीक है, तो मैं आपको उसके बारे में बाद में बताऊंगा। अब आगे देखिए इसमें कि सामाजिक अनुबंध के सिद्धांत के अंतर्गत राज्य के निर्माण से पहले प्राकृतिक दशा की इन्होंने कल्पना की है और कौटिल्य ने इसके समानांतर अराजकता की स्थिति की भी कल्पना की है। इसके बाद फिर यदि राजा प्रजा की भलाई न कर पाए तो प्रजा को कर नहीं देना चाहिए, प्रजा को राजा को कर देना बंद कर देना चाहिए। कौटिल्य कहते हैं कि यदि राजा प्रजा की भलाई नहीं चाहता, अगर राजा प्रजा का कल्याण नहीं कर रहा है, जनता का कल्याण नहीं कर रहा है, तो ऐसे राजा को जनता को कर नहीं देना चाहिए। ठीक है, कर देने से जनता को मना कर देना चाहिए, ऐसे राजा को कर नहीं दिया जाना चाहिए, ऐसा कौटिल्य कहते हैं। इसके बाद फिर आगे देखिए कि राजा को मिथ्या मतलब झूठ और अभिमान जैसी बुराइयों से दूर रहना चाहिए और सांसारिक आनंद उठाते समय भी उसे सदाचार मतलब अच्छे व्यवहार, अच्छे विचार की अवहेलना नहीं करनी चाहिए। और राजा की समुचित शिक्षा एवं आत्मसंयम सफल शासन के ये मूल मंत्र होते हैं। इसके बाद फिर राजा का कर्तव्य है कि वह दूसरों की स्त्रियों एवं संपत्ति को नुकसान न पहुंचाए, ये कौटिल्य कहते हैं। इसके बाद फिर कौटिल्य कहते हैं कि राजा का तिरस्कार नहीं करना चाहिए और अगर राजा का तिरस्कार किया जाता है तो यह एक प्रकार से पाप है, ठीक है। और इसके फलस्वरूप देवी दंड मिलता है, मतलब प्रकृति के द्वारा इसका दंड मिलता है। अतः फिर प्रजा को चाहिए कि वह राजा का निरादर कभी न करे, ठीक है। अब ये तो बता दी प्रजा के बारे में कौटिल्य ने कुछ महत्वपूर्ण बातें। अब इसके बाद में राजा का भी यह कर्तव्य है कि वह प्रजा की रक्षा करे और कोई त्रुटि न रहने दे, क्योंकि इस दायित्व को स्वीकार करने पर ही उसे प्रजा कर देती है। अगर राजा जनता का कल्याण नहीं करेगा, अगर राजा जनता की रक्षा नहीं करेगा, प्रजा की रक्षा नहीं करेगा, ठीक है, तो जनता उसे कर नहीं देगी। इसके बाद फिर अगला देखिए, इसमें राजा को आठ प्रकार की देवी विपत्तियों का निवारण करना चाहिए। मतलब कि कुछ ऐसे आपदाएं होती हैं, कुछ ऐसे संकट होते हैं जिनसे जनता को बचाना चाहिए, जनता की रक्षा करना चाहिए राजा को। तो वे कौन-कौन सी समस्याएं होती हैं? तो पहला होता है इसमें आग, फिर बाढ़, फिर महामारी, दुर्भिक्ष, दुर्भिक्ष मतलब अकाल, चूहे, सांप, शेर और भूत प्रेत। ये इस प्रकार की जो आपदाएं होती है, इन विपत्तियों से प्रजा की रक्षा करना चाहिए राजा को, ठीक है। इसके बाद में राजा जब इन आपदाओं से, इन विपत्तियों से प्रजा की रक्षा करता है तो रक्षा किस प्रकार से करना चाहिए? जैसे पुत्र की रक्षा की जाती है, ऐसी रक्षा प्रजा की इन विपत्तियों से की जानी चाहिए, ऐसा कौटिल्य बताते हैं। इसके बाद फिर इस प्रकार रक्षा के कृत्य को, मतलब रक्षा के कार्य को तीन भागों में बांटा गया है। तो कौटिल्य ने इस रक्षा के कार्य को तीन भागों में बांटा है। तो ये तीन भाग कौन-कौन से हो जाते हैं? तो पहला भाग देखिए कि बाह्य शत्रुओं एवं आक्रमणकारियों से रक्षा करना। दूसरा होता है कि राज्य की आंतरिक व्यवस्था एवं न्याय की रक्षा करना। तीसरा होता है दैवी विपत्तियों, मतलब जो प्राकृतिक आपदाएं होती है, प्राकृतिक विपत्तियां होती है, तो इसके अंतर्गत बाढ़, भूकंप, दुर्भिक्ष मतलब अकाल, आग, महामारी, घातक जंतुओं इत्यादि से लोगों की रक्षा करना है, ठीक है। तो ये सब आपको इसमें ध्यान रखना फ्रेंड। तो आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राजा के कृत्य को तीन भागों में बांटा था कौटिल्य ने, तो बताइए वे तीन भाग कौन कौन से हैं। तो ये सब आपको लिखना होगा। अब इसके बाद देखिए इसमें आगे गुप्तचर व्यवस्था के प्रकार। तो कौटिल्य ने गुप्तचर व्यवस्था के बारे में भी बताया है, ठीक है। तो गुप्तचर मतलब गुप्त रहकर ये कार्य करते थे, तो ऐसे चर को या ऐसे जो कार्य करने वाले लोग होते थे उन्हें गुप्तचर, गुप्तचर कहते थे। तो शासन प्रशासन में गुप्तचर व्यवस्था को अति महत्वपूर्ण मानते हुए कौटिल्य ने दो प्रकार के गुप्तचर बताए थे। तो दो प्रकार के गुप्तचर कौन-कौन से? तो एक था इसमें स्थायी गुप्तचर और दूसरा होता था भ्रमणशील गुप्तचर। ये दो प्रकार के गुप्तचरों का वर्णन इन्होंने किया है।
ठीक है, अब इसमें देखिए पहला आ जाता है इसमें स्थायी या संस्था गुप्तचर। तो इसको भी कौटिल्य ने पांच प्रकार में बांटा था। तो ये पांच प्रकार कौन कौन से हो जाते हैं? तो पहला प्रकार होता है कापार्टक। अब ये कापार्टक क्या होता है, ये कैसे गुप्तचर होते हैं? तो ये गुप्तचर गुप्त रहस्य जानने हेतु छात्र या दरिद्र वेश में रहने वाले होते थे। ठीक है, फिर इसके बाद में अगला आ जाता है उदास उदास्थित। अब उदास्थित ये किस प्रकार के गुप्तचर होते हैं? तो बुद्धिमान, पवित्र तथा सन्यासी वेश में रहने वाले जो गुप्तचर होते थे उन्हें उदास्थित गुप्तचर कहते थे। इसके बाद फिर अगला आ जाता है गृहपतिक। ये किस प्रकार के गुप्तचर होते हैं? तो ये बुद्धिमान, पवित्र हृदययुक्त तथा निर्धन कृषक वेश में रहने वाले गुप्तचर होते थे। इसके बाद फिर अगला आता है वैदेहक। अब वैदेहक गुप्तचर यह किस प्रकार का गुप्तचर होता था? तो यह बुद्धिमान, इसके बाद पवित्र हृदय एवं गरीब व्यापारी के वेश में कार्य करने वाला होता था। तो ऐसे गुप्तचर को वैदेहक गुप्तचर कहते हैं। फिर इसके बाद में अगला आ जाता है तापस। अब तापस किसे कहा जाता है? तो जीविका के लिए सिर मुंडाए रहने वाला गुप्तचर तापस गुप्तचर कहलाता था। तो ये ऐसे स्थायी गुप्तचरों में कौटिल्य ने पांच प्रकार के गुप्तचर बताए हैं। तो इनसे भी आपसे पांच नंबर में या फिर तीन नंबर में क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद फिर अगला आता है भ्रमणशील गुप्तचर। अब भ्रमणशील गुप्तचर मतलब भ्रमण करते थे, ये घूम घूम इधर उधर घूमते फिरते थे, ठीक है, ये स्थायी नहीं होते थे। तो देखिए इसमें पहला प्रकार होता है सत्री। तो यह गुप्तचर क्या कार्य करता था? तो कलाकार या ज्योतिषी के रूप में कार्य करने वाला गुप्तचर सत्री गुप्तचर कहलाता है। फिर इसके बाद में दूसरा आता है तीक्ष्ण गुप्तचर। तो यह किस प्रकार का होता था? तो योद्धा या सूरवीर के रूप में रहने वाला गुप्तचर। तीसरा होता है रसद। यह क्रूर, आलसी, निर्मोही तथा विष देने वाला गुप्तचर होता था। फिर इसके बाद में अगला आता है परिव्राजिका। यह सन्यासी के वेश में रहने वाला गुप्तचर होता था। इसके बाद फिर अगला आता है इसमें उभय वेतन। अब यह किस प्रकार का होता है? तो भोगी गुप्तचर अपने राज्य का नौकर होते हुए भी दूसरे राज्य में जाकर राजा के यहाँ सेवक बन जासूसी करता था। फिर इसके बाद में अगला है विषकन्या। तो यह क्या है? तो इसका प्रयोग शत्रु राजा का वध करने में इसका प्रयोग किया जाता था, जिसे हम विषकन्या कहते हैं। तो ये सब आपको ध्यान रखना फ्रेंड, जो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं।
ठीक है, तो इससे तीन नंबर में और पाँच नंबर में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसा क्वेश्चन पूछे वैसा आपको आंसर लिखना होगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड, इसमें कुशल प्रशासनिक व्यवस्था। अब कुशल प्रशासनिक व्यवस्था क्या है? तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र मुख्यतः राजनीति, कूटनीति, सैनिक एवं दंड व्यवस्थाओं का महत्वपूर्ण ग्रंथ है और इस ग्रंथ में राजा के अधीन कार्यरत प्रशासनिक व्यवस्था का भी विशद वर्णन है। तो अल्तेकर का मत है, तो अल्तेकर कौन है फ्रेंड? तो अल्तेकर एक विद्वान है जिनका कहना है कि कौटिल्य का अर्थशास्त्र चिंता चिंतन परक राजनीति की रचना होने के स्थान पर प्रशासन के मार्गदर्शन हेतु लिखी गई एक प्रशासनिक संहिता है। तो ये आपको इसमें इसका स्टेटमेंट याद रखना है फ्रेंड। अब इसके बाद में फिर आगे देखिए कि कौटिल्य ने राजा को प्रशासन का केंद्र बिंदु माना है और प्रशासनिक व्यवस्था में राजा के अतिरिक्त 18 तीर्थ होते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कौटिल्य के अनुसार या कौटिल्य के अर्थशास्त्र में कितने तीर्थ का वर्णन है, तो 18 तीर्थ का वर्णन होता है। और ये तीर्थ का अर्थ क्या है फ्रेंड? तो तीर्थ का मतलब होता है विभाग, और इस विभाग का कोई ना कोई एक प्रमुख होगा। ठीक है, तो ऐसे ही तीर्थों का वर्णन यहाँ पर देखिए। तो पहला तीर्थ होता है इसमें मंत्री। ठीक है, तो मंत्री ये कौन होता है? परामर्शदाता, किसका? राजा का या प्रधानमंत्री के रूप में कार्य करता है। फिर इसके बाद में पुरोहित, तो यह धर्माधिकारी होता था, मतलब धर्म से संबंधित जो मामले होते थे यह देखता था और राजा को धर्म संबंधी समय समय पर सलाह भी यह पुरोहित देता था। इसके बाद फिर अगला आ जाता है सेनापति। अब सेनापति क्या है? तो यह सेना का प्रमुख होता था। जैसे आज भी हम देखते हैं कि हमारे भारत में भी सेना का प्रमुख होता है, तो ऐसे उस समय पर भी सेना का प्रमुख हुआ करता था। इसके बाद फिर आता है युवराज। ठीक है, तो यह कौन था? तो यह राजा का पुत्र होता था। इसके बाद फिर अगला आता है समाहर्ता। अब समाहर्ता ये कौन है? तो यह राजस्व एकत्रित करने का कार्य करता था। ठीक है, राजस्व वसूल करने का कार्य करता था, जिसे समाहर्ता कहते हैं। फिर इसके बाद में सन्निधाता, यह कौन था? तो यह खजाने का या कोष का अध्यक्ष होता था, जिसे आयुक्त भी कहा जाता था। इसके बाद फिर प्रदेष्टात, तो यह कौन था? यह दंडनायक था। इसके बाद फिर अगला आता है कार्मांतिक या कर्मांतिक भी इसे कहा जाता है। तो यह कौन था? तो यह खानों, मतलब जो खाने होती हैं, जैसे आज हम देखते हैं सोना की, चांदी की, कोयले की और अन्य बहुत सारी खाने होती है। ठीक है, और इसके बाद उद्योग, इनका प्रमुख हुआ करता था कर्मांतिक। फिर इसके बाद में नायक आता है। नायक कौन था? तो यह नगर की रक्षा करने वाला एक अधिकारी होता था, जिसे नायक कहते थे। इसको हम सरल भाषा में नगर रक्षक के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद फिर आता है महापौर। यह कौन होता था उस जमाने में? तो उस जमाने में यह नगर का मुखिया होता था, जो आज वर्तमान में भी महापौर होता है। फिर इसके बाद में अंतर्वेशिक यह कौन था? तो यह राज्य का सुरक्षा अधिकारी था। फिर इसके बाद में मंत्री परिषद, तो मंत्री परिषद यह अध्यक्ष होता था। ठीक है फ्रेंड, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें अगला दंडपाल। तो दंडपाल यह कौन था? तो यह रक्षा विभाग का अधिकारी होता था। आज भी हम देखते हैं कि हमारे भारत में रक्षा विभाग है, रक्षा मंत्री होता है, तो ऐसे ही उस समय यह दंडपाल भी होता था जो रक्षा विभाग का प्रमुख अधिकारी होता था। इसके बाद फिर अगला आता है दुर्गपाल। दुर्ग का मतलब होता है किला, तो यह कौन था? यह किले का रक्षक होता था। इसके बाद फिर अगला आ जाता है अंतपाल। यह सीमाओं का अधिकारी होता था या जो सीमावर्ती किले होते थे उनकी रक्षा करने का अधिकार इसे सौंपा गया था। फिर इसके बाद में आता है आटविक। यह कौन था? यह वन रक्षक, यह वन अधिकारी होता था। आज भी हम देखते हैं कि हमारे भारत में वन अधिकारी होते हैं, जिला बल, जिला वन मंडल अधिकारी होता है। ठीक है, तो ऐसे उस समय यह अधिकारी था आटविक। फिर इसके बाद में आता है द्वारिक। तो द्वारिक यह कौन होता था? तो यह महलों का रक्षक और राजकीय द्वार का रक्षक होता था। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद फिर अगला आता है पौर व्यवहारिक। यह कौन था? तो यह नगर का न्यायिक पदाधिकारी होता था या फिर यह कोतवाल होता था। ठीक है, तो इस प्रकार से ये 18 तीर्थ का वर्णन कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में किया है, जो आपको याद रखना है और एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड। अब इसके बाद देखिए इसमें आगे कौटिल्य के अनुसार किसी भी कार्य की पूर्ण सफलता सुनिश्चित करने के लिए चार बिंदुओं पर विचार अवश्य करना चाहिए। कोई सा भी कार्य करें, ठीक है, तो कोई सा भी कार्य करने के लिए चार महत्वपूर्ण बिंदु कौटिल्य ने बताए हैं, इनका अगर पालन किया जाता है तो सफलता अवश्य प्राप्त होती है। जैसे कार्य आरंभ करने से, कार्य आरंभ करने के उपाय मतलब पद्धति, ठीक है, किस प्रणाली से कार्य किया जाएगा, फिर उसकी योजना क्या होगी, फिर संगठन क्या हो, कैसा हो, कितने सदस्य हो, ये सारी बातें ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, आरंभ करने के समय। फिर इसके बाद में आवश्यक कार्मिक मतलब उसमें कर्मचारी भी होना चाहिए, कर्मचारी कितने रखना है कितने नहीं रखना है, उनके लिए योग्यता क्या होगी, ये सारी बातें ध्यान रखना चाहिए। इसके बाद फिर धन की आवश्यकता होती, कोई भी कार्य प्रारंभ करते हैं तो बिना धन के कोई कार्य नहीं होता। फिर इसके बाद संसाधन भी हमारे पास होना चाहिए। फिर इसके बाद में कोई एक निश्चित स्थान होना चाहिए। फिर इसके बाद में वहाँ पर समाज भी होना चाहिए, लोग भी रहते हो। फिर इसके बाद में संभावित बाधाओं का अनुमान एवं प्रतिकार भी किया जाना चाहिए। तो ये चारों बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए कोई भी कार्य अगर व्यक्ति करता है तो उसे अवश्य सफलता प्राप्त होती है, ऐसे आचार्य कौटिल्य का कहना है। ठीक है फ्रेंड, तो इस प्रकार से आज का हमारा यह सेशन समाप्त होता है। अब कौटिल्य का जो बचा हुआ पार्ट है ये हम आपको नेक्स्ट क्लास में पूरा पढ़ाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।